लिंग, जेंडर। राघव पापा के साथ बाज़ार गया, रिया नहीं गई। वह घर पर मम्मी के साथ थी। राघव ने दो खिलौने खरीदे, एक कार, दूसरा ट्रैक्टर। साथ ही उसने रिया के लिए गुड़िया भी ली। बच्चों, राघव पापा के साथ बाज़ार गया। राघव और उसके पापा हैं लड़का, यानी पुरुष जाति। रिया और मम्मी घर पर थीं। रिया और उसकी मम्मी है लड़की, यानी स्त्री जाति। इसी तरह राघव के खिलौनों में कार और गुड़िया है स्त्री जाति तथा ट्रैक्टर है पुरुष जाति, क्योंकि ट्रैक्टर चली तो नहीं कहेंगे ना? ट्रैक्टर चलता है कहते हैं। इस प्रकार शब्द के जिस रूप से पता चले कि वह स्त्री जाति का है या पुरुष जाति का, उसे लिंग कहते हैं। लिंग दो प्रकार के होते हैं, लिंग, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग। पुल्लिंग, पुरुष जाति की जानकारी कराने वाले शब्द पुल्लिंग कहलाते हैं, जैसे बालक, आदमी, दादा, बिलाव, चूहा, बैल आदि। स्त्रीलिंग, स्त्री जाति की जानकारी कराने वाले शब्द स्त्रीलिंग कहलाते हैं, जैसे बालिका, औरत, दादी, बिल्ली, चूहिया, गाय आदि। स्त्रीलिंग और पुल्लिंग शब्दों के कुछ उदाहरण पढ़िए। लड़का, लड़की, शेर, शेरनी, मालिक, मालकिन, सहपाठी, सहपाठिन, मौसा, मौसी, बेटा, बेटी, लेखक, लेखिका, सेवक, सेविका, शिक्षक, शिक्षिका, अध्यापक, अध्यापिका, युवक, युवती, बुद्धिमान, बुद्धिमती, श्रीमान, श्रीमती। सभी सजीव प्राणियों का लिंग होता है, पर जो चीज़ें प्राणवान नहीं है, यानी कि निर्जीव है, उन वस्तुओं के लिंग की पहचान दो प्रकार से होती है। इनके साथ लगी क्रिया से, जैसे कोट पहना, साड़ी पहनी, जूता पहना, फ्रॉक पहनी।
यहाँ कोट, जूता पुल्लिंग है और साड़ी, फ्रॉक स्त्रीलिंग है। इनके साथ लगे विशेषण से, जैसे मीठी शक्कर, मीठा गन्ना, खट्टी इमली, खट्टा आम। यहाँ शक्कर, इमली स्त्रीलिंग और गन्ना, आम पुल्लिंग है। एक बार फिर से, शब्द के जिस रूप से स्त्री या पुरुष जाति के होने का बोध हो, उसे लिंग कहते हैं। पुरुष जाति की जानकारी कराने वाले शब्द पुल्लिंग कहलाते हैं। स्त्री जाति की जानकारी कराने वाले शब्द स्त्रीलिंग कहलाते हैं। अप्राणीवाचक या निर्जीव वस्तुओं के लिंग की पहचान उनकी क्रिया तथा विशेषण से।